नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आप लोगों के लिए एक और बहुत बड़ी खुशखबरी है। छत्तीसगढ़ में staff nurse, MPW, junior secretarial assistant और चतुर्थ श्रेणी के पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी कर दिया गया है, जिसके अंतर्गत दोस्तों आप लोगों से कोई एग्जाम नहीं लिया जाएगा, शैक्षणिक योग्यता के आधार पर सीधा भर्ती किया जाएगा। तो इन पदों के लिए प्रति माह कितना वेतन दिया जाएगा, शैक्षणिक योग्यता क्या होगा, मैं आप लोगों को पूरी डिटेल से वीडियो में इसी के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। दोस्तों, अगर आप लोग अभी तक चैनल में नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि ऐसी ही काम की वीडियो आप लोगों तक सबसे पहले पहुंच सके। तो वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, आप लोग वीडियो को पूरा देखा कीजिए। ये बातें मैं आप लोगों को इस वजह से कह रहा हूं ताकि कोई भी महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट पॉइंट आप लोगों से न छूटे, आवेदन करते समय आप लोगों को कोई परेशानी न हो। विज्ञापन जारी किया कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला बलौदाबाजार भाटापारा छत्तीसगढ़ के द्वारा, जिसके अंतर्गत शैक्षणिक योग्यता के आधार पर सीधा भर्ती किया जाएगा। आप लोगों से कोई भी एग्जाम नहीं लिया जाएगा। जो भी इच्छुक अभ्यर्थी इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं वे कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी जिला बलौदाबाजार भाटापारा के पते पर 13 जून 2022 को 5 बजे से पहले रजिस्टर्ड डाक या फिर स्पीड पोस्ट के माध्यम से, या आप लोग यहां पर देख सकते हो ईमेल आईडी दिया गया है, इसके माध्यम से भी आप लोग आवेदन कर सकते हो। आप लोग यहाँ पर पद का नाम देख सकते हो, कौन-कौन से पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया गया है। staff nurse के 3 पद पर भर्ती किया जाएगा, प्रति माह वेतन दिया जाएगा सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये। शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए बीएससी नर्सिंग या पोस्ट बीएससी नर्सिंग होना चाहिए। इसी के साथ जीएनएम कोर्स पास होना चाहिए। आप लोग यहाँ वर्ग और आरक्षित पदों की संख्या भी देख सकते हो, किस वर्ग के लिए कितने पदों पर भर्ती किया जाएगा। mpw के 3 पद पर भर्ती किया जाएगा, प्रति माह वेतन दिया जाएगा चौदह हजार रुपये। शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए बारहवीं पास। इसी के साथ अन्य यहाँ पर योग्यता दिया गया है, आप लोग यहाँ पढ़ सकते हो। जूनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट के भी 3 पद पर भर्ती किया जाएगा, प्रति माह वेतन दिया जाएगा बारह हजार रुपये। शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए बारहवीं पास। इसी के साथ 1 साल का कंप्यूटर कोर्स किया हुआ होना चाहिए। चतुर्थ श्रेणी को प्रति माह वेतन दिया जाएगा दस हजार रुपये। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए दसवीं पास। तो दोस्तों, ये आप लोगों के लिए बहुत अच्छा मौका है, बिना परीक्षा दिलाए आप लोग नौकरी पा सकते हो शैक्षणिक योग्यता के आधार पर। और अगर आप लोगों के पास अनुभव है तो उसके आधार पर आप लोगों का सीधा चयन किया जाएगा। जो भी इच्छुक अभ्यर्थी इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं उनके लिए न्यूनतम आयु होना चाहिए अट्ठारह वर्ष, अधिकतम आयु होनी चाहिए सत्तर वर्ष चिकित्सीय पद हेतु और चौंसठ वर्ष होना चाहिए प्रबंधकीय पद हेतु। और दोस्तों, आप लोगों से कितना आवेदन शुल्क लिया जाएगा, कौन-कौन सा वर्ग से यहाँ पर डिटेल से बताया गया, आप लोग वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हो। तो मैंने आप लोगों को बताया कि आप लोगों का जो चयन है किस प्रकार से किया जाएगा। शैक्षणिक योग्यता में प्राप्त अंकों का पचासी प्रतिशत अंक, अगर आप लोगों को अनुभव है तो आप लोगों को पंद्रह में से दस अंक दिया जाएगा।
इस प्रकार से आप लोगों का चयन किया जाएगा। और मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों, जो भी इच्छुक अभ्यर्थी इन पदों के लिए आवेदन करना चाहते हैं वे जिले के मूल निवासी होना चाहिए। अगर जिले के मूल निवासी नहीं मिलता है तो अन्य जिलों के अभ्यर्थी को प्राथमिकता दिया जाएगा। और दोस्तों, आप लोग यहाँ पर आवेदन पत्र का प्रारूप देख सकते हो। इसे अच्छे से पढ़ने के बाद ही आप लोग इन पदों के लिए आवेदन करें। और दोस्तों, आवेदन पत्र के साथ समस्त दस्तावेज डॉक्यूमेंट को अटैच करके संलग्न करके दिए गए पते पर ही आप लोगों को भेजना है। तो दोस्तों, जो भी महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट पॉइंट था वो मैंने आप लोगों को बता दिया है। अगर आप लोगों को इसके बारे में और अधिक जानकारी चाहिए तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस विज्ञापन का लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां पर जाके डाउनलोड करके और अच्छे से पढ़ सकते हो। और दोस्तों, अगर आप लोगों के पास इस विज्ञापन से संबंधित कोई भी सवाल है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।